जब से राम मंदिर का निर्णय आया है, राम मंदिर का निर्णय कि राम मंदिर बनेगा, तब से कुछ वामपंथियों को और कई लिबरल्स को कई जगह आग लग गई है। वो लोग ट्विटर पे और कई जगह पे नए नए ट्रेंड चला रहे हैं नई नई <clears throat> बातें कर रहे हैं कि जिससे कि इस निर्णय का विरोध किया जा सके। जैसे कि ट्विटर पे एक ट्रेंड चलाया कि भारत के मस्जिद MosquesofIndia तो इसमें जो है लोग मस्जिदों के भारत में फ़ोटो खींच खींच के लगा रहे हैं। और अभी एक नया ट्रेंड चला थैंक्स मुगल्स करके, कि मुग़ल को धन्यवाद दिया जा रहा है। और उन मुगल्स को ही ये जो ट्रेंड चला है थैंक्स मुगल्स का, उनका उत्तर देने के लिए दूसरे पक्ष के लोगों ने एक नया ट्वीट ट्रेंड चलाया है रेपिस्ट मुगल्स। तो रेपिस्ट मुग़ल इसलिए चल रहा है क्योंकि जब मुगल्स आए थे तो उन्होंने बहुत बर्बरपूर्ण कार्य किए थे। जैसे कि पहले युद्ध हुआ करते थे भारत में जब भी तो युद्ध में लड़ाई जीत, हार जीत होती थी, युद्ध होता था, पर परंतु महिलाओं और बच्चों को छोड़ दिया जाता था, कुछ उनका नुकसान नहीं होता था। परंतु जब से मुगल्स और मुस्लिम आए थे, इन्होंने महिलाओं को भी रेप करना, प्रताड़ित करना शुरू किया था और तभी से ही भारत में सती प्रथा की शुरुआत हुई थी और या राजस्थान में जैसे जौहर प्रथा थी, वो शुरू हुआ। पहले भारत में यह नहीं था क्योंकि महिलाओं और बच्चों को हाथ नहीं लगाते थे, उनका सम्मान था। तो रेपिस्ट का मुग़ल जो ये चल रहा है, ये आज नंबर वन पे चल रहा है और थैंक्स मुगल्स जो है नंबर थ्री पे चल रहा है। तो रेपिस्ट मुग़ल इसलिए भी चल रहा है क्योंकि जो मुग़ल थे उन्होंने जो कायर हिंदुओं को मुसलमान बनाया तो और महिलाओं का रेप किया तो उनको ये लगता था कि यदि बच्चे होते हैं वो बड़े होकर इसका बदला लेंगे। लेकिन जैसा कि उन्होंने एक शिक्षा पद्धति अपनाई मदरसे का कि बच्चे सब भूल गए, अब वो इस्लाम का झंडा लेके ही घूमते हैं। अब मुगल्स के बारे में, मुगल्स ने, मुग़लों ने कितनी बर्बरता की है भारत में, कितने वो पशुओं से भी नीचे कोटि के प्राणी थे। जैसे भारत में कहते हैं कि राक्षस होते हैं, उनसे उनकी तुलना की जा सकती है। इसका एक उदाहरण ये है, पिछले वीडियो में एक दो दिन पहले वीडियो हम बनाए थे तो उसमें ये बताए थे कि 14 नवंबर को जो है बाल दिवस क्यों नहीं मनाना चाहिए तो वहीं से शुरू करते हैं। गुरु गोविंद सिंह के जो दो बच्चे थे, जोरावर सिंह और फतेह सिंह, वजीर खान के कहने पे उसको पक, उनको पकड़ लिया जाता है और इस्लाम कबूल करने के लिए बोला जाता है। परंतु वो दोनों बच्चे नौ साल और छः साल के बच्चे इस्लाम को मानने से आ, मना कर देते हैं और उनको जीवित ही दीवार में चुनवा दिया जाता है। ये 1705 की बात है। 1710 में बंदा सिंह बहादुर, जो कि गुरु गोविंद सिंह के शिष्य थे, छप्पन छेरे के युद्ध में वजीर खान का सर धड़ से अलग कर देते हैं। वो वही वजीर खान था जिसने दो बच्चों को जिंदा दीवार में चुनवाया था।
फिर उसके बाद बंदा सिंह बहादुर कई युद्ध लड़ते हैं मुग़लों से। फिर संद्रह सत सत्रह सौ पंद्रह में एक युद्ध होता है गुरुदासपुर का युद्ध होता है, जिसमें बंदा सिंह बहादुर पकड़े जाते हैं। उनकी सेना थोड़ी छोटी रहती है और वो आठ महीने, नौ महीने तक लड़ते रहते हैं और पकड़े जाते हैं। फिर बर्बरता यहाँ पे आप ये देखिए कि पकड़े जाने के बाद पंजाब में ये युद्ध हुआ था, फिर जो सेना है वो दिल्ली के लिए कूच करती है तो रास्ते में 1780 कैदियों को उन्होंने पकड़ा था, जिनको चेनों में, चैन्स में, जंजीरों में बाँध के रखा था। बंदा सिंह बहादुर को लोहे के पिंजड़े में बंद करके रखा था और भालों पे 2000 सिखों के कटे हुए शीश को भालों पे सजा के वो चल रहे थे ताकि रास्ते में जो लोग देखें वह डर जाएँ। और 700 कार्टून्स 700 कार्टून बड़े बड़े लकड़ी के कार्टून होते थे, उसमें सिखों के कटे हुए सिर रखे हुए थे और ये पूरा एक कारवां चल रहा था उनका पंजाब से दिल्ली। फिर उसके बाद जब वो लोग दिल्ली पहुँचते हैं तो दिल्ली के किले में उनको रखा जाता है। दिल्ली के किले में उनको, दिल्ली के किले में उनको रखा जाता है और प्रतिदिन कुछ सिखों को ले आके पब, जनता के सामने मारा जाता है। शर्त यही रहती है कि इस्लाम कबूल कर लो, लेकिन नहीं कबूल करते हैं, ये सात दिन तक चलता है और सभी को मार दिया जाता है। बंदा सिंह बहादुर बचते हैं, तीन महीने तक उनको कैद में रखा जाता है। फिर वो इनकी शर्तें इस्लाम की नहीं मानते हैं, फिर उनकी आँखें निकाल ली जाती हैं, दोनों हाथ पैर उनके काट दिए जाते हैं और चमड़ी उनकी शरीर से नोच ली जाती है और फिर उनको मार दिया जाता है। तो आपको ये सोचना चाहिए कि मुग़ल का धन्यवाद हम किस लिए कर रहे हैं, जबकि मुग़लों ने भारत में बर्बरता ही की, पशुओं से भी जघन्य राक्षसों जैसा कार्य किया। और लोगों को तो ये सोचना चाहिए कि जो हमारे पूर्वजों पे अत्याचार हुए हैं, जो आज हम मुस्लिम बन गए हैं, उनका बदला लेना चाहिए। लेकिन आज वो उन्हीं मुग़लों का धन्यवाद कर रहे हैं, मुस्लिम ही धन्यवाद कर रहे हैं। तो मुग़लों की यही कहानी है। ये तो एक छोटा सा उदाहरण था, कई ऐसे उदाहरण हैं और वीडियो बड़ा बन जाता है इसलिए छोटा सा ही। आप देखते रहिए Pyara BHARAT. धन्यवाद।